नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका।
होलाष्टक फाल्गुन शुक्ल पक्ष की अष्टमी से शुरू होकर फाल्गुन शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तक रहता है, यानी इस बार होलाष्टक का अष्टमी तिथि से शुरू होने के कारण इसे होलाष्टक कहते हैं। और अगर हम दूसरे शब्दों में कहें तो होली आने की पूर्व सूचना होलाष्टक से ही प्राप्त होती है। इसी दिन से होली उत्सव के रूप में होलिका दहन की तैयारी भी शुरू हो जाती है। दोस्तों, होलाष्टक के दौरान सभी ग्रह उग्र स्वभाव में रहते हैं, जिसके कारण शुभ कार्यों का अच्छा फल नहीं मिल पाता है। और होलाष्टक आरंभ होते ही हमारे प्राचीन काल में होलिका दहन वाले स्थान पर साफ सफाई किया जाने लगा है, लगा, लग जाता है। लेकिन ये होलाष्टक जो है एक दिन का पर्व नहीं है, बल्कि आठ दिनों का पर्व है। क्योंकि इस दौरान सभी ग्रह यानी होलाष्टक के दौरान अष्टमी के दिन चंद्रमा, नवमी के दिन सूर्य, दसवीं को शनिदेव, एकादशी को शुक्रदेव, द्वादशी को गुरु बृहस्पति, त्रयोदशी को बुधदेव और चतुर्दशी को मंगलदेव, साथ ही साथ पूर्णिमा को राहु उग्र स्वभाव में रहते हैं। तो इन ग्रहों के उग्र होने के कारण मनुष्य के निर्णय लेने की क्षमता कमजोर हो जाती है और जिसके कारण कई बार गलत निर्णय ले लेते हैं, इसके कारण हानि की आशंका बढ़ जाती है। अब जिनकी कुंडली में नीच राशि में चंद्रमा वृश्चिक राशि का जातक हो तो चंद्र छठे या आठवें भाव में है तो उन्हें कई दिनों तक अधिक सतर्कता बरतनी चाहिए। वैसे तो ये बहुत लंबी चौड़ी चीज़ें, इन्हें हम छोड़ देते हैं। अगर हम भारतीय मुहूर्त विज्ञान और ज्योतिष शास्त्र की बात माने तो प्रत्येक कार्य शुभ मुहूर्तों को अच्छे से देख लेने के बाद ही करनी चाहिए, ताकि कोई भी बाधा ना आए और उत्तम फल की प्राप्ति हो। इस धर्म धुरी से भारतीय भूमि में प्रत्येक कार्य को सुसंस्कृत समय में किया जाता है, ऐसा तो आपको पता है। और शुभ समय का निर्धारण किया जाता है हमारे इस ज्योतिष शास्त्र को ही देख के। तो ऐसे में जैसे गर्भाधान है, विवाह है, नामकरण, चूड़ाकरण, विद्यारंभ या गृह प्रवेश, निर्माण, तमाम तरह के जो शुभ कार्य हैं, इसका समय हमारे ज्योतिष के अनुसार ही निश्चित किया जाता है। लेकिन इस समय जो होलाष्टक है, इसके बाद से ज्योतिष की दृष्टि से अशुभ दृष्टियां शुरू हो जाती है और इसी कारण से विवाह, गर्भाधान, गृह प्रवेश, निर्माण आदि शुभ कार्य वर्जित हो जाते हैं। तो इन आठ दिनों को माना जाता है अशुभ। मान्यता है कि भक्त प्रहलाद नारायण भक्ति से क्रुद्ध होकर हिरण्यकश्यप ने होली से पहले के आठ दिनों में प्रहलाद को अनेकों प्रकार के कष्ट दिए थे और तभी से भक्ति पर प्रहार के इन आठ दिनों को हिंदू धर्म में अशुभ माना जाता है। हमारे अगर शास्त्रों की माने तो होलाष्टक के पीछे कुछ कारण है। भगवान शिव की तपस्या को भंग करने के लिए जब कामदेव ने शिव जी के सामने प्रकट हुए तो कामदेव को भगवान शिव ने फाल्गुन पक्ष की अष्टमी तिथि को भस्म कर दिया था। तब संसार में शोक की लहर फैल गई थी और इस वर्ष और इस समय विशेष रूप से विवाह, नए भवन का निर्माण, नए कार्यों की आरंभ नहीं करनी चाहिए, ऐसा हमारे ज्योतिष शास्त्र का कथन है। और इन दिनों में किए गए कार्यों से कष्ट, पीड़ा और विवाह आदि संबंध विच्छेद, कलह जैसी समस्याएं आपको परेशान कर सकती हैं। होलाष्टक के दिनों में किए गए व्रत और किए गए दान से जीवन के कष्टों से मुक्ति मिलती है और भगवान का आशीर्वाद भी मिलता है। कहते हैं इस दिन वस्त्र, अनाज और अपने इच्छा अनुसार कुछ आप द्रव्य का दान कर सकते हैं। होली रंगों का त्यौहार है, खुशियों का त्यौहार है, आनंद का त्यौहार है। वैसे तो हमारे हिंदू पंचांग के अनुसार साल का सबसे बड़ा और अंतिम ये त्यौहार है और इस दिन कहते हैं दुश्मन भी एक दूसरे से गले मिलकर होली की बधाइयाँ देते हैं। ऐसा माना जाता है इस दिन बुराई की हार और अच्छाई की जीत होती है। हालांकि होली की रात को सबसे बड़ा तांत्रिक क्रिया करने वाली रात भी माने जाते हैं, काली रात भी कहते हैं। इस दिन रंगों से ही नहीं बल्कि नींबू, सिंदूर आदि से भी होली के दिन बहुत सारे उपाय किए जाते हैं ताकि नकारात्मक शक्तियों से बचा जा सके। वैसे तो हम समय समय पे वीडियो में ये सब चीज़ें बतलाते ही रहते हैं। आज हम आपको बतलाएंगे वो कौन सी पांच चीज़ें हैं जो होली के पहले आपको घर से हटा देना चाहिए ताकि आपके घर में सकारात्मकता फैले, धन धान्य की वृद्धि हो, बरकत हो, घर में खुशियाँ आए। तो चलिए सबसे पहले बतलाते हैं। पहली वस्तु है आपके घर में रखी हुई देवी देवताओं की फटी पुरानी तस्वीर या खंडित मूर्तियाँ अगर है तो इसे अपने घर से तुरंत हटा दें। साथ ही आपके घर में अगर कोई पोस्टर है, महाभारत की, युद्ध की तस्वीरें हैं, तो इन चीज़ों से घर में नकारात्मकता तो आती ही है, आर्थिक हानि होती है। तो जितनी जल्दी हो अपने घर से इसे हटा दें। और आपने अक्सर देखा होगा बहुत सारे लोग क्या करते हैं, फटे पुराने कपड़े हैं, एक मोटली बनाई, साइड में कहीं रख दिया। ऊन के गोले हैं, रस्सी के गोले हैं, फटे पुराने चादर हैं, या आपने ही कोई कपड़े पहन लेते हैं आप पैबंद लगा के, रफू करके, कृपया इन सब कपड़ों को आप घर का बाहर रास्ता दिखला दें और फिर देखिए आपके घर में कैसे आनंद का वातावरण फैलता है, धन धान्य की वृद्धि होती है। ये चीज़ें घर में कभी धन की बरकत होने नहीं देती, तो आज ही इन्हें हटाएं। साथ ही साथ घर में किसी भी तरह की टूटी फूटी हुई वस्तु जैसे घड़ी है, पुरानी है, नहीं चल रही है, पड़ा हुआ है, टीवी है, सोफ़ा टूटा हुआ है या फिर कोई फर्नीचर टूटा हुआ है, तमाम तरह की ऐसी चीज़ें होती हैं जो आपके घर में लक्ष्मी का आगमन को रोक देते हैं। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, घर में पत्थर, नग, टोने टोटके, ताबीज, अंगूठी बिना वजह के ला के रख देते हैं। क्या आपको पता है ये चीज़ें, इन चीज़ों की भी अपनी ऊर्जा होती है और अगर वो ऊर्जा आपके शरीर की ऊर्जा से मैच नहीं करती है तो नकारात्मकता फैलेगी, आप चिड़चिड़े हो जाएंगे, मानसिक रूप से परेशान रहेंगे, अनावश्यक रूप से धन के खर्चे होंगे, स्वास्थ्य गड़बड़ रहेगा, तमाम तरह की चीज़ें परेशानियों में आपको डाल सकती हैं। इसलिए इन चीज़ों को भी घर से बाहर का रास्ता दिखला दें।
अगर आपके घर में मकड़ी के जाले हैं तुरंत साफ कर, सफाई करें। खासकर एक नियम बना लें, हर शनिवार के दिन मकड़ी के जालों को जरूर सफाई करनी चाहिए। इससे भी आपके दिन घर में अच्छे दिन आने के संकेत दिखेंगे, क्योंकि ये चीज़ें आपके घर हो या दुकान हो, नकारात्मकता फैलाती है, वास्तु दोष उत्पन्न करता है और पैसे वगैरह का जो फ्लो होता है वो रुक जाता है। अगर आपने अपने घर में ताजमहल, डूबती हुई नाव, जहाज, फव्वारे, जंगली जानवर जैसे कांटेदार पौधे वगैरह अगर तस्वीर रखी है या हकीकत में कुछ रखा हुआ है, इसे हटाएं। कांटेदार पौधे ना लगाएं। हाँ, आप गुलाब के पौधे लगा सकते हैं, पर ध्यान रखिएगा, बहुत किसी को कहते हैं कि गुलाब के पौधे भी सूट नहीं करते। अगर आपको भी ऐसा कुछ लगता है तो हटा दीजिए, क्योंकि इससे आपके जीवन में जो है वो अच्छी घटनाएं होनी बंद हो जाती है और बुरी घटनाएं होने लगती है। तो जितनी जल्दी हो इन चीज़ों को हटाइए और अपने घर में ढेर सारी खुशियाँ पाने के लिए कुछ उपाय ज़रूर कर लें, जिससे आपके घर में बरकत होनी शुरू हो जाए। और चूँकि होली है, होलिका दहन तो आप मनाते ही होंगे दोस्तों, एक काम ज़रूर कीजिएगा, होलिका दहन की राख को ज़रूर घर ले आइएगा। ये बहुत अच्छा एक नकारात्मक शक्तियों को दूर करने का उपाय है। हो सके तो इस राख को ताबीज बना के छोटे बच्चों को पहनाएं, कलाई में ही बांध दें, आपके बच्चे सुरक्षित बने रहेंगे। ये चार चीज़ घर में धन धान्य की वृद्धि होगी, बरकत होगी और कभी भी धन की कमी नहीं होगी। शुभ चीज़ों को शुभ दिनों में घर अगर आप लाते हैं तो इसका बहुत ही ज़्यादा घर में शुभता भी आती है और आपके मन मस्तिष्क पर एक पॉजिटिव प्रभाव पड़ता है। धन संबंधी परेशानियां आपको परेशान अब और नहीं करेंगी। हालांकि अगर आप धन संबंधी परेशानियों से बहुत चिंतित हैं, परेशानी ही परेशानी है जीवन में, तो घर में मौजूद वास्तु दोष भी इसका कारण हो सकता है। और इन दोषों से मुक्ति पाने के लिए ही हम आपको उपाय बतला रहे हैं, ताकि धन में, सुख में वृद्धि हो। और हमारे वास्तु के अनुसार कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें आप घर में रखते हैं तो धन की बरकत बनी रहती है और परेशानियां भी दूर होती है। तो दोस्तों, वैसे तो बहुत सारी ऐसी वस्तुएं हैं, उनमें से एक है पिरामिड। घर के जिस हिस्से में परिवार के सदस्य सबसे ज़्यादा समय बिताते हैं वहाँ पर चांदी का, पीतल का या तांबे का पिरामिड रखिए। छोटा सा रखना है। यह घर के सदस्यों की आय में वृद्धि करता है। यह स्थान आपका घर, घर का हॉल में हालांकि लोग ज़्यादा रहते हैं तो वहीं पे रखिए। और दूसरी वस्तु है वास्तु देवता की मूर्ति। ये तस्वीर रखने से वास्तु दोष खत्म होते हैं, पैसों की कमी नहीं रहती। तीसरा है क्रिस्टल का कछुआ। आप कछुआ किसी भी चीज़ का रखें, संगमरमर का भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कहते हैं घर में अगर मछली है, कछुआ है, चांदी का भी हो तो भी चलेगा। अगर रखते हैं तो धन की कमी कभी भी नहीं होती और हमेशा समृद्धि का वास होता रहता है।
इसके बाद अगली वस्तु है पानी से भरा हुआ सुराही। हालांकि अब लोग सुराही यूज नहीं करते तो इसकी आप तस्वीर भी रख सकते हैं। कहते हैं अगर आपके घर में कलश है, घड़ा है या फिर आप एक लोटे में भी पानी भरकर पूजा स्थान पे रख सकते हैं और नित्य दिन उस पानी को पौधों में डाल दें, फिर से फ्रेश वाटर भर के रख दें। ऐसा करने से धन कभी आपके घर में कम नहीं पड़ेगा। धन के लिए बहुत शुभ माना जाता है। आप चाहें तो पूरे एक साल के लिए भर कर रख दें, कोई दिक्कत नहीं है। और अगली है हनुमान जी की मूर्ति। घर के दक्षिण पश्चिम दिशा में भगवान हनुमान जी का पंचमुखी रूप वाला अगर आप तस्वीर लगाते हैं और नियमित रूप से धूप दीप दिखाते हैं तो ऐसा करने से आपके बच्चे और आप दुर्घटनाओं से सुरक्षित बने रहेंगे और सारी बाधाएं हनुमान जी अपनी गदा से दूर कर देंगे, इसमें कहीं कोई शक नहीं है। और अंतिम है लक्ष्मी जी और कुबेर भगवान का तस्वीर या फिर स्वस्तिक। हम जैसा कि बार बार बतलाते हैं, होली के दिन आप अपने घर के मुख्य दरवाजे पर दोनों साइड स्वस्तिक बनाइए और ये स्वस्तिक होगा सिंदूर से बना हुआ। आप घी में या तेल में मिक्स करके सिंदूर बना सकते हैं, घी ज़्यादा शुभ रहेगा, वैसे आपकी मर्जी है, कोई ख़ास परेशानी नहीं है। और माँ लक्ष्मी की मूर्ति है तो अच्छी बात है, नहीं तो लगाइए घर में, पैसों की कमी नहीं रहेगी। साथ में काला तिल होली के पहले ज़रूर ले आइए, ये बहुत बड़ा वास्तु दोष हटाने का कारक है और नज़र दोष से भी आप सुरक्षित बने रहेंगे। तो उपाय करिए, जीवन में चमत्कार होगा।
हम फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। हर हर महादेव।